Hello all dear friends, मैं गुलाब GNA Collection में आपका एक बार फिर से वेलकम और स्वागत करता हूं दोस्तों। आई होप कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो सबसे पहले मेरे जो भी नए व्यूअर आएंगे उससे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर subscribe करें और बेल आइकन का बटन दबाएं। उससे क्या होगा कि मेरे चैनल पे ज़्यादा से ज़्यादा आपको जानकारी मिलेगी, प्लस मैं जो भी video डालूंगा आगे में वो आपको सारी डायरेक्ट नोटिफिकेशन आएगी, आप आराम से देख सकते हैं। और अगर इंडिया में किसी भी जगह अगर एग्जीबिशन होता है, क्वाइन नोट्स का बाइंग सेलिंग जो होता है, अगर कहीं भी होगा तो उसकी भी जानकारी मेरे चैनल के माध्यम से मिलेगी। क्योंकि बहुत सारे मेरे फ्रेंड तो बोलते हैं कि आप video बनाते हैं सर, सेल कहाँ करें? तो सेल के लिए कि इंडिया में हर जगह तो मैं जा नहीं सकता, लेकिन एक छोटा सा ऑप्शन ये रहता है कि इंडिया में अगर कहीं एग्जीबिशन होता है, जैसे दिल्ली, कलकत्ता, बॉम्बे, अहमदाबाद, उसके बाद में सूरत में होता है, नागपुर में होगा, पुणे में होगा, जबलपुर में होता है, बहुत सारे स्टेट में होता है, तो मैं आपको सीधा जानकारी दूंगा ताकि आप उसकी सही जानकारी मेरे चैनल के माध्यम से पहुंच जाए। और जो आपके नियरेस्ट, नियरेस्ट सिटी हो जहां एग्जीबिशन हो तो आप आराम से जाकर आपके नोट और कॉइन को सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हुआ। आज मैं एक बहुत ही रेयर नोट की जानकारी लेकर आया हूँ दोस्तों। इस रेयर नोट का, इसको 100 रुपीज़ कोबाल्ट इशू नोट है दोस्तों। एक और रिक्वेस्ट है कि कोई भी अगर मैं video डालता हूँ या आप मेरे कोई भी चैनल का video देखें तो ज़रूर पूरा देखें। पूरा देखेंगे तभी आपको सही जानकारी मिलेगी और ना अधूरी जानकारी मिलेगी दोस्तों। जब तक आप पूरा जानकारी नहीं मिलेंगे इसका फ़ायदा नहीं उठा सकते दोस्तों। तो दोस्तों मेरे चैनल पे एक चीज़ और है, किसी को भी सेल करना हो तो कोई रजिस्ट्रेशन फ़ी, कोई फ़ी नहीं लगता है, एकदम बिल्कुल फ्री है। अगर पसंद आता है तो मैं वहाँ जाकर भी ले सकता हूँ। उसके लिए होगा कि अमाउंट थोड़ा आइटम रेयर होना चाहिए, कॉमन चीज़ प्लीज़ मैं नहीं लेता हूँ। उसके लिए बेस्ट ऑप्शन है कि आप एग्जीबिशन में विजिट करें। तो दोस्तों आज मैं नोट लेकर आया हूँ 100 रुपीज़ कोबाल्ट इशू, जिसके सब गवर्नर है एस जगन्नाथन, जो बहुत ही एक्सट्रीमली रेयर नोट आते हैं। अब मैं आपको ये दिखाता हूँ दोस्तों, ये देखो, ये 100 रुपीज़ कोबाल्ट इशू नोट है। यहाँ पे 3 लेडी डाउन है और इसके सिग्नेचर कौन है, एस जगन्नाथन। दोस्तों इस नोट को मैंने दिल्ली एग्जीबिशन से बाइंग किया हूँ। दोस्तों मैंने two hundred, two thousand five hundred में इसको बाइंग किया, यानी 2500 रुपये में बाइंग किया हूँ। तो दोस्तों अगर ऐसा आपके पास नोट हो और ये सेम सिग्नेचर होना चाहिए और कंडीशन भी सेम होना चाहिए, तो दोस्तों मैं आपको बाइंग करूंगा ये नोट 2500 रुपया में। और अगर किसी फ्रेंड के पास, मुझे भी नहीं पता है, किसी के पास अगर गड्डी हो, जैसे ये 100 पीस सीरियल हो, तो दोस्तों इसको मैं बाइंग करूंगा 4 लाख रुपए में दोस्तों। और अगर यूएनसी नोट हो, सीरियल हो, 1 2 3 पीस, तो भी मैं बाइंग करूंगा एक नोट 4000 में। दोस्तों इस नोट की ये क्वालिटी है दोस्तों। और बहुत सारे रूमर उठ रहा था, बहुत सारे मेरे फ्रेंड बोलते हैं कि ये जो लेडीज़ है 3 है, ये 4 होने से दस Lakh, बीस Lakh एक नोट की कीमत होती है। तो दोस्तों प्लीज़ उससे बचे, ऐसा कोई नोट नहीं बना है। ये सारे फेक बातें हैं, ये सारे फ्रॉडर ये काम करते हैं ताकि वो पैसा ऐंठ सके, नए नए लोगों को बेवकूफ़ बनाकर पैसा लेते हैं। दोस्तों जो मैं जानकारी दे रहा हूँ उसका डायरेक्ट बायर हूँ। और दोस्तों इसमें एक और गवर्नर है, वो मेरे पास नोट नहीं है, लेकिन उसका भी मैं अलग से video बनाऊंगा ताकि आपको एकदम सही जानकारी मिलेगी। तो दोस्तों ये एस जगन्नाथन का नोट है, कोबाल्ट इशू नोट है। ये सबसे पहले आज़ादी के पास ये जो इस पैटर्न का ये पहला इशू नोट बोलते हैं इसको, ये कोबाल्ट इशू बना इस कलर में, ये पहला नोट और पहला सिग्नेचर है दोस्तों। अगर दोस्तों आपके पास हो तो डायरेक्ट मुझे सेल कर सकते हैं। दोस्तों ये मेरा पीछे बैनर है, मेरा WhatsApp नंबर है, पूरा डिटेल है। दोस्तों जितने भी नए नए व्यूअर आएंगे सब, उसके लिए सबसे पहले कि मुझे ट्विटर पे फॉलो फॉलो करो at the rate G N A collection. अगर आपके पास कलेक्शन अच्छा है तो मुझे फेसबुक मेरा GNA Collection का ग्रुप है, उसमें भी आप मुझे ज्वाइन करके अपना जो भी आइटम आप शो कर सकते हैं, मैं वहाँ पे भी रिप्लाई दूंगा। रेयर होगा तो बाइंग करूँगा, या बहुत सारे बायर होते हैं या कॉमन होगा तो भी मैं उसकी वैल्यू बताऊंगा। और यूट्यूब चैनल भी है, आप तो इस video के माध्यम से तो मेरे चैनल को ज़रूर subscribe करें। दोस्तों तो मैंने बताया ये कंडीशन का नोट का पच्चीस सौ है, यूएनसी का नोट अनसर्कुलेटेड, जिसको जब मार्केट में आया नहीं, बैंक से निकाला घर में रख गया, किसी के पास भी हो सकता है, तो उसकी कीमत मैंने बताई फोर थाउजेंड में एक नोट लेता हूँ और गड्डी चार Lakh रुपए में। अब इसकी बात कर लेते हैं एंडिंग सेवन एट सिक्स। अगर ये नोट हो, ये कंडीशन में एंडिंग सात सौ छियासी हो तो क्या वैल्यू है दोस्तों? ये कंडीशन में एंडिंग सात सौ छियासी हो तो मैं पच पैंतीस सौ रुपये में लूँगा, यानी ये तो पच्चीस सौ का नोट है। अगर सिर्फ इसमें एंडिंग सात सौ छियासी होने से थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड में बायर हूँ इस कंडीशन में। और अगर वही यूएनसी होने से चार हज़ार से पैंतालीस सौ में मैं बायर हूँ, अगर यूएनसी हो और एंडिंग सात सौ छियासी हो दोस्तों। तो ये सात सौ छियासी के बाद अगर इस नोट में सेवन एट सिक्स हो तो क्या वैल्यू होगी दोस्तों? ये नोट हो, ऐसा ये नोट हो और इसमें डबल सेवन एट सिक्स हो, किसी के पास भी हो सकता है, तो मैं ये नोट बाइंग करूँगा एट थाउजेंड टू टेन थाउजेंड। अगर यूएनसी हो तो फिफ्टीन थाउजेंड में मैं बाइंग करूँगा डबल सेवन एट सिक्स नोट होने से। अब दोस्तों बात कर लेते हैं फैंसी नंबर, जैसे all one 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 two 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 three three three. अगर ऐसा किसी फ्रेंड के पास नोट हो तो मैं इस नोट को बाइंग करूंगा, फैंसी नंबर इस कंडीशन में भी हो तो चार हज़ार रुपये में बाइंग करूंगा। और यूएनसी नोट हो, कोई भी नंबर हो, all one all two all three, तो सेवन थाउजेंड टू एट थाउजेंड में एक नोट बाइंग करता हूं दोस्तों। कंडीशन यूएनसी होने से इस कंडीशन में क्या वैल्यू है, पैंतालीस सौ, यूएनसी में वैल्यू है एट थाउजेंड। तो दोस्तों मैं बताया ये कितना रेयर नोट है। तो जो भी मेरे फ्रेंड video देखे इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, किस ज़्यादा से ज़्यादा इसको जितने शेयर करेंगे, हो सकता है किसी के पास हो तो आप लोग के किसी के माध्यम से ये इनका वैल्यू उठा सके, अन्यथा ये तो सौ रुपया है ही। तो ये रेयर नोट आता है कैटेगरी में दोस्तों, तो जिनके भी पास हो मुझे direct message, WhatsApp photo, video बनाकर भेज सकते हैं। कहीं भी हो इंडिया से वो डायरेक्ट वो सेल हो जाएगा। जो मैं प्राइस बताएं उसी प्राइस में, अगर आपका कुछ प्राइस हो तो उसके लिए सॉरी। हमारे जो फील्ड में न्यूमिस्मेटिक फील्ड में जो लोग क्या बोलते हैं, बाइंग सेलिंग होता है, जो कलेक्टर होते हैं उसी रेट में वो बाइंग, उसी के हिसाब से बाइंग और सेलिंग होती है दोस्तों। तो दोस्तों इस video को यहीं ख़त्म करता हूँ। अगर video अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और जो भी नए व्यूअर है video को ज़रूर subscribe करें आगे वाले अपडेट के लिए। तो दोस्तों आपका दिन शुभ हो। GNA collection की तरफ से आपका धन्यवाद।